अभी सिर्फ प्योर्ली अड्जस्मेंट पे बात करेंगे क्या क्या कर लिया था सर हमने डारिक टिन डारिक एकश्पίνस देख लिया एक फॉर्मिट देख लिया था कैसे करते हैं और उस से related नूमबर वन सबसे पहले तो हम बात करेंगे सर, adjustment क्या होता है ये तो पता चले हमें देखो, होता क्या है नॉर्मली, हमारा accounts का जो jsबस्ट करे ना, सबसे पहले हम क्या करते है journal और journal के बाद हम बनाते है laser और laser के बाद बनाते हैं trail balance और जो trial balance होता है ना ये हमारा अगर match नहीं होता तो यानि कहीं न कहीं या तो journal में mistake किया हुआ है या फिर laser में mistake किया हुआ यही proof करता है अगर match नहीं हुआ अब यहां पे कुछ बाते अगर हम भूल गए या कुछ गलत कर दिया तो हमारा जब trial balance prepare हो जाता है तो इसकी मदद से सिर्फ trial balance की help से हमें बनाना पड़ता है अपना trading account अपना profit and loss और अपना एक balance sheet किसकी मदद से बनाते हैं trial balance अब देखो trial balance बनता है वो double entry के साब से बनता है क जैसे cash account debit to capital debit भी credit भी laser में भी दोनों भी two और buy लेके चलते हो trial balance में दोनों लेकिन अब trial balance के बाद अगर कोई चीज़े रह जाती है तो उसको हम point बना के लिख देते हैं जैसे कि closing stock लिखती है हमने ठीक है closing stock या फिर जैसे हमने लिख दिया outstanding rent तो जो चीज़े रह जाती हो बाहर लिखते हैं तो इसकी तो double entry हुई नहीं ना इसलिए जितने भी adjustment होगा हमेशा उसका दो entry होगा एक debit और एक credit होगा और वो देखना पड़ेगा कि कहा debit होता है और कहा credit इसी को हम समझेंगे adjustment में तो adjustment क्या होता है जो trial balance के बाहर points में कुछ points hint given होता है इसको क्या बोलते है हम adjustment यानि आपको एक्जाम के अंदर trial balance पहले से बना बनाया मिलेगा और adjustment उसके नीचे मिलेगा आपको trial balance की मदद से और इस adjustment दोनों की मदद से आपको बनाना है एक final account ठीक है तो adjustment number one से लेके कुछ जो भी adjustment है देखते जाते हैं सबसे पहले adjustment number one हम देखते हैं that is closing stock अब देखिए adjustment आपको कई बारना मैं adjustment बोल रहा हूं लेकिन closing stock दो जगह देखने को मिल सकता है आपको एक maybe possible है कि आपको देखने को मिले trial balance में तो आप समझिएगा अगर आपको trial balance के अंदर चीजे मिल रही है तो already double entry होके आईए वो उसकी double entry कभी भी नहीं होगी जो भी आपको trial balance के अंदर मिलेगा उसका double entry कभी नहीं होता उसकी यह की entry होती है और adjustment के में सब 2 entry तो अगर आप आपको trial balance में मिलता है तो उसकी double entry नहीं करेंगे सिर्फ एक ही entry करेंगे और वह चला जाएगा हमारा बैलेंच शीट में कि बैलेंच शीट में एसेट साइड कहां चला जाएगा हमारे बैलेंच शीट के एसेट साइड दूसरी बात करते हैं trial balance के बाद तो हमारा adjustment में हो सकता है अगर adjustment की में बात करूं तो बताओ कहां होगा adjustment में trial balance के बाहर ठीक है और जब adjustment में होगा तो always इस दो entry करने पड़ेगी आपको उसकी सार दो entry कहां एक चला जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट में और एक चला जाएगा balance sheet में अगर ट्रेडिंग अकाउंट की हम बात करें तो ट्रेडिंग अकाउंट के किस साइड में जाएगा that is आपका credit साइड ठीक है जिसे हम buy side भी बोल देते हैं और balance sheet के में अंदर credit debit नहीं होता balance sheet में assets और liability होता है that is चला जाएगा आपका asset side आपको कई जगा confuse किया जाएगा कैसे कुछ note लिख लेते हैं सर नोट क्या है when closing stock market value market value मतलब market price and cost price जिसको हम book value भी बोल देते हैं हो थार गीवन कई बार आपको दोनों prices गीवन होते हैं market value भी और book value भी तो तब क्या करेंगे तब जैसे example ले लेताओं में यहां जैसे मानलो मैंने closing stock का market price दे दिया market price आपका है 2000 और मैंने लिख दिया आपको cost price भी cost price लिख दिया मैंने 2500 तो आपका यहां पर answer जो होगा वो answer होगा 2000 दूसरा example देखो जैसे मैंने मानलो example number 2 market price मैंने लिख दिया 1500 और cost price जो लिख दिया 1300 तो answer जो होगा वो होगा 1300 मतलब समध्या निसर आप यहां पर देखोगे के answer जो कम है न यहां पर लिया जाएगा always किसको लिया जाएगा market price and cost price whichever is lower जो दोनों में से कम है both given इसके आगे मैं continue कर रहा हूँ then we will be taken market price and cost price whichever is lower जो दोनों में से कम होगा आपको कैसे दे सकता है वो जैसे मानलो आपके सामने ये trial balance बनाया ठीक है और बाहर लिख दिया इसने closing stock 2000 और bracket में लिख दिया cost है इसका 1500 रुपए तो आपको ये तो पता है कि closing stock adjustment में trading और balance sheet में लिखना है लेकिन now confusion कि answer 2000 लिखें या 1500 लिखें तो ऐसे situation में क्या लो गया 1500 लो गया whichever is lower ये कौन कहता है कि ऐसा करना चाहिए तो ये हमारे जितने भी accounts चलते हैं वो किसी ने किसी rule के उपर अधारी उत होते हैं और accounts के सारे के सारे rule जो है ना accounting standard में mention होते हैं यह कहता है एसा करने को accounting standard टू आगे हम पढ़ेंगे भी यह स्टू हमारे स्लेवर्स का पार्ट है एस टू कहता है हमारे काम को इस तरीके क्या करने के लिए ठीक है ना तो यह क्या था सर हमारा यह था हमारा closing stock यह क्या था closing stock चलिए आगे चलते हैं मैं adjustment करता जाओं जाओंगा यह adjustment number क्या था वन एक की साथ नोट कर ले